आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं संख्या पद्धति यानी Number System से एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, देख सकते हैं। और ऐसे ही दो और प्रश्न हैं, वो अलग पैटर्न पर हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो में हम तीन प्रश्न लेकर आए हैं, तीनों अलग-अलग हैं, बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं, सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बताना है, यहाँ पर संख्या दी गई है दो की पावर है पचास, तीन की पावर है चालीस, चार की पावर है तीस और पाँच की पावर है बीस। में सबसे बड़ी संख्या बतानी है। ठीक है, तो सबसे बड़ी संख्या कैसे निकालेंगे? तो यहाँ पर जो पावर दी गई है, जैसे यहाँ पर है पचास, चालीस, तीस, बीस। ठीक है, तो हम पावर यहाँ पर जो संख्या नीचे दी गई इन सभी की हम पावर को समान करेंगे। समान कैसे करेंगे? जो यहाँ पर पावर दी गई है इनके गुणनखंड करेंगे और एक ऐसी संख्या बनाएंगे जो सभी में समान हो जाए। जैसे हम पचास में करें, ठीक है, तो पचास के दो गुणनखंड कर सकते हैं, पाँच गुणे दस कर सकते हैं। ठीक है, तो पाँच गुणे दस और यहाँ पर चालीस के गुणनखंड कर सकते हैं, ठीक है, चार गुणे दस कर सकते हैं। तो दस दस यहाँ समान निकाल रहे हैं सभी में। ठीक है, तीस के गुणनखंड कर सकते हैं, तीन गुणे दस कर सकते हैं, बीस के कर सकते हैं गुणनखंड बीस गुणे दस। ठीक है, तो यहाँ पर जो ये नंबर्स आए हैं पहले वाले, ठीक है, तो इनको इनकी पावर बना देते हैं। ठीक है, तो दो गुणनखंड के रूप में हम इन्हें लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर पहला है दो की पावर पचास है, ठीक है, इसको ऐसे लिख सकते हैं दो की पावर पाँच और इनकी सब पावर क्या बना देंगे हम, दस बना देंगे। ठीक है, इस तरीके से। ठीक है, अगला वाला जो प्रश्न है यहाँ पर तीन की पावर जैसे चालीस है, इसको ऐसे लिख सकते हैं तीन की पावर चार, उनकी सब पावर क्या है दस। इस तरीके से सभी की पावर जो है बराबर होती जाएगी। ठीक है, अभी हम सॉल्व करेंगे इन्हें। अगला है चार की पावर तीस है, ठीक है, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं चार की पावर तीन और उनकी सब पावर क्या हो गई, दस हो गई। एक और यहाँ पर बचा है पाँच की पावर है बीस, तो पाँच की पावर हम दो लिखकर और उनकी सब पावर क्या बना देंगे, दस बना देंगे। ठीक है, अब अंदर की वैल्यू है जो इन्हें सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तब यहाँ पर दो दो अगर पाँच बार लिखोगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, तो दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, तो अब हो जाएगा बत्तीस की पावर दस आ जाएगा आंसर। ठीक है, तो तीन को हम चार बार लिखेंगे, तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, नौ नौ इक्यासी, यानी इक्यासी की पावर यहाँ पर दस आ जाएगा। ठीक है, चार को तीन बार लिखना है, चार गुणे चार गुणे चार, चार चक्कू सोलह, सोलह चक्कू चौंसठ, तो इधर हो जाएगा चौंसठ की पावर दस हो जाएगा। पचम पच्चीस, तो पच्चीस की पावर कितना हो जाएगा दस।
सबसे बड़ी संख्या वही होगी, जैसे आधार यहाँ पर देखेंगे बत्तीस है, इक्यासी है, चौंसठ है, पच्चीस है, तो यहाँ पर सबसे बड़ा आधार किसका है, इक्यासी वाले का है, इक्यासी की पावर, और सभी में पावर होगी समान। पावर समान होने पर आधार में देखना है, ठीक है, कि सबसे बड़ी आधार किसकी है, तो आधार है इक्यासी और इक्यासी नंबर है किसका, इधर का है, तीन की पावर चालीस, तो तीन की पावर चालीस वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से करेक्ट आंसर हो गया। अगला प्रश्न दिया गया है, बहुत ही अच्छा, देख सकते हैं यहाँ पर आठ की पावर बीस है, पंद्रह की पावर चौबीस है, सत्रह की पावर पंद्रह है। में अभाज्य गुणनखंडों की संख्या बतानी है। क्या बताना है, अभाज्य गुणनखंडों की संख्या बतानी है, कितनी होगी। तो यहाँ पर जो भी आधार है तो इनको सिंपल फॉर्म में लिख लेते हैं। तो आठ को ऐसे भी लिख सकते हैं, दो की पावर तीन पे बीस, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। और पंद्रह को लिख सकते हैं तीन गुणे पाँच, ठीक है। इन सब की पावर क्या है, चौबीस, क्योंकि हम पंद्रह को सिंपल किए हैं इस तरीके से, तीन गुणे पाँच लिख सकते हैं, गुणे सत्रह की पावर पंद्रह। तो हमें अभाज्य गुणनखंड बताना, तो सिंपल फॉर्म में इस तरीके से कर देना है। तो बीस और तीन का गुणा कर देंगे, बीस तीन साठ हो जाएगी, दो की पावर हो गई साठ गुणे, यहाँ पर पावर जो है बाहर निकली हुई है तो दोनों के लिए कॉमन है, तो तीन की पावर इधर भी चौबीस हो जाएगी गुणे पाँच की पावर भी चौबीस हो जाएगी गुणे सत्रह की पावर पंद्रह हो जाएगी। अभाज्य गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए हम पावर जितनी दी जाती हैं यहाँ पर अभाज्य नंबर की सभी पावर्स को जोड़ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जोड़ लेंगे, ठीक है, पंद्रह। तो सभी की पावर जब हम जोड़ेंगे, पावर जोड़ने पर जो है हमको मिल जाएगा एक सौ तेईस, ठीक है, सभी को जोड़ेंगे और यही संख्या जो है अभाज्य गुणनखंडों की संख्या है। तो एक सौ तेईस सी नंबर यहाँ पर सही है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर। तो इस तरीके से लिखना है और सभी की पावर्स को जोड़ लेना है। पावर्स को जोड़ने पर ही जो संख्या मिलती है वही संख्या कहलाती है अभाज्य गुणनखंडों की संख्या। अगला प्रश्न दिया गया है, बहुत ही अच्छा प्रश्न यह भी है, देख सकते हैं। दो की पावर है 250, ठीक है, तीन की पावर है 150, पाँच की पावर है 100 और चार की पावर है 200। संख्याओं में सबसे छोटी संख्या बतानी है, तो इस बार सबसे छोटी संख्या बतानी है। तो पहले इसे लिख लेना है, दो की पावर 250 और तीन की पावर 150 लिख लेना है और पाँच की पावर 100 लिख लेना है, चार की पावर 200 लिख लेना है। जिस तरीके से पहला वाला प्रश्न हमने सॉल्व किया है उसी तरीके से इसको भी सॉल्व करेंगे। तो इनकी जो पावर है 250, ठीक है, इसके दो गुणनखंड बनाएंगे। ऐसे गुणनखंड बनाए कि सभी में वो समान बन जाए हमारे, यानी कि पावर हम जो निकालना चाहते हैं समान वो बन जाए। जैसे हम 250 को ऐसे भी लिख सकते हैं पाँच गुणे पचास लिख सकते हैं, ठीक है। एक सौ पचास को ऐसे लिख सकते हैं, तीन गुणे पचास लिख सकते हैं, सौ को ऐसे भी लिख सकते हैं, दो गुणे पचास ऐसे भी लिख सकते हैं, और दो सौ को चार गुणे पचास ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये संख्या देख सकते हैं, पचास पचास बाहर निकल सकती है, तो दो की पावर हम पाँच बना सकते हैं इस तरीके से, और बाहर पावर हो जाएगी पचास, इस तरीके से लिख सकते हैं इनको, ठीक है। इसको भी इसी तरीके से लिख सकते हैं, तीन की पावर तीन हो जाएगा और ऊपर पचास हो जाएगी पावर। इसको भी इसी तरीके से लिख सकते हैं, दो की पावर, सॉरी पाँच की पावर कितनी हो जाएगी, दो, ठीक है, ऊपर पचास हो जाएगी। और यहाँ पर चार की पावर कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी और बाहर हो जाएगी पचास। तो इन्हें भी सॉल्व कर लेते हैं उसी तरीके से। दो को जब हम पाँच बार गुणा करेंगे तो हमें बत्तीस मिल जाएगा, थर्टी टू। इनकी पावर कितनी हो जाएगी, पचास हो जाएगी। और तीन को जब तीन बार लिखते हैं, तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन, ठीक है, इसकी पावर कितनी हो जाएगी, पचास हो जाएगी। पचम पच्चीस, तो यहाँ पर हो जाएगा पच्चीस की पावर पचास हो जाएगी। इधर हो जाएगा चार गुणे चार गुणे चार, तो चार चक्कू सोलह और चार चक्कू सोलह, और सोलह का स्क्वायर होता है दो सौ छप्पन हो जाता है, ठीक है। तो दो सौ छप्पन की पावर कितनी हो जाएगी, पचास हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर सभी की जो पावर है समान हो गई है, और जिसका आधार बड़ा होगा वही संख्या सबसे बड़ी होगी। और यहाँ पर पूछा गया है सबसे छोटी संख्या बतानी है, तो जिसका आधार सबसे छोटा होगा वो सब संख्या जो है सबसे छोटी होगी। तो सत्ताईस यहाँ पच्चीस है, तो पच्चीस यहाँ पर सबसे छोटी है, ठीक है। तो पच्चीस ये किसका है, पाँच की घात कितनी है, सौ, तो पाँच की घात ऑप्शन नंबर सी सही होगा। यहाँ पर ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, सी, ठीक है। तो इस तरीके से निकालना हमने सीखा। उम्मीद करते हैं आप लोगों को हमारा छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।